Hlo friends, welcome in to my channel shyam ki rasoi। कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स? आज मैं आपके साथ बनाने जा रही हूँ बहुत ही हेल्थी रेसिपी, सुपर हेल्थी और सुपर crispy चीज़ मूंग दाल का चीला। तो उसके लिए देखिए मैंने एक बाउल में एक बाउल मूंग की दाल ले ली है और इसको सुपर crispy बनाने के लिए मैं इसमें एक चौथाई बाउल चने की दाल ऐड कर लूँगी। इसको हमें तीन घंटों के लिए भिगो कर रखना है और इसको अच्छी तरह से पहले वॉश करना है, जिससे इसके ऊपर जो पाउडर लगा होता है वो सारा साफ़ हो जाए। तो इसे इसे चार पांच बार अच्छी तरह वॉश करना है। मैंने इसे वॉश कर लिया है। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो आप इसे एक घंटे के लिए गर्म पानी में भिगो सकते हैं, नहीं तो आप इसे तीन घंटे भिगो दें। तो तीन घंटे में ये हमारी दाल फूल जाएगी। तो देखिए अब हम इसे ढक कर रख देंगे। तीन घंटे हो गए हैं। अब इसे हम चेक करते हैं। देखिए हमारी दाल फूल गई है। अब हम इसे मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे। हमें इसे दरदरी ही पीसना है, बिल्कुल बारीक पेस्ट नहीं करना। इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी हमें थोड़ा सा ही ऐड करना है क्योंकि इसका पेस्ट मूंग दाल के चीले का थिक ही होता है। तो देखिए मैं इसे पीस लेती हूँ। मैंने इसे पीस लिया है। तो देखिए ये थोड़ा सा ऐसे ही पेस्ट तैयार करना है हमें दरदरा। अब मैंने ये सारी दाल पीस ली है। इसमें मैं अपने टेस्ट के अनुसार नमक और थोड़ी सी हींग डालकर मिक्स कर दूंगी इसको। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अब मैं इसे पाँच मिनट के लिए और ढककर रख दूंगी। मैंने गैस पर पैन रख लिया है। पैन में मैं एक चम्मच घी लूँगी। मैंने देसी घी लिया है, आप अपने अकॉर्डिंग ऑयल वगैरह ले सकते हैं। अब इसमें एक चम्मच सरसों के दाने डाल दिए हैं और आधा चम्मच मैंने इसमें जीरा ऐड किया है। इनके थोड़ा सा भून भून जाने पर अब हम इसमें अदरक का पेस्ट भी डाल देंगे और ये हरी मिर्च भी मैंने इसमें ऐड कर दी है।
अदरक को मैंने चॉप कर लिया था। मैंने ये अब ये गाजर, दो गाजर और दो शिमला मिर्च ली है। शिमला मिर्च को भी मैंने बिल्कुल बारीक काट लिया है और गाजर को मैंने चॉपर में चॉप कर लिया है। अब मैं पहले शिमला मिर्च इसमें ऐड कर दूँगी। इसे हमें लो मीडियम गैस पर भूनना है, जिससे इसका कच्चापन दूर हो जाए। तो इसके थोड़ा सा भुन जाने पर अब हम इसमें गाजर को भी ऐड कर देंगे। इसे भी हमें भून लेना है एक मिनट के लिए लगातार चलाते हुए आप इसे भून लें। अब मैं इसमें मटर ऐड करूँगी। मटर मैंने ये सफल मटर लिए हैं। अगर आप फ्रेश मटर लें तो आप इसे पहले ऐड करें, पहले भून लें जब आपने अदरक का पेस्ट डाला था। और मैंने ये सफल लिए हैं, इसलिए मैं इसको फ्रोजन मटर को बाद में इसमें ऐड कर दिए। अब इसको हम भून लेंगे अच्छी तरह से। फ्रोजन मटर हमारे जल्दी से तैयार हो जाते हैं। अब मैं इसमें स्वीट कॉर्न भी ऐड कर दूँगी। इसे भी हमें लो मीडियम गैस पर लगातार चलाते हुए भून लेना है। फ्रेंड्स, ये चीला बहुत बढ़िया लगता है। ये बिल्कुल शादियों की में जैसे हमें चीला मिलता है ना, बिल्कुल वो वैसे ही लगता है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। अब मैं इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल लूँगी। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल लें और थोड़ी सी मैं इसमें काली मिर्च डाल लूँगी। मैंने इसमें पहले हरी मिर्च भी डाली है, इसलिए थोड़ी सी डाली है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें। अगर आप स्पाइसी खाते हो तो उस हिसाब से डाल लें। एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर इसमें ऐड कर लिया है। मसालों को भी भून लेना है डालकर। इसे एक मिनट के लिए भून लें। चीले की ये रेसिपी फ्रेंड्स ऐसी है जो कि बहुत हेल्थी होती है और जिसको सब बहुत पसंद से खाते हैं, बहुत शौक़ से खाते हैं। तो देखिए अब मैंने गैस बंद कर दिया और मैंने ये 500 ग्राम के करीब पनीर ले लिया है। इसे भी मैं ग्रेटर कर लूँगी। ग्रेटर में जो मोटी साइड है उस साइड से हमें इसको ग्रेट करना है। ये हमारा ठंडा हो गया है। अब हम इसमें इसको ठंडा हो जाने के बाद मिक्सर को अब इसमें हम पनीर को ऐड कर लेंगे। पनीर ऐड करने करने के बाद स्टफिंग को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। इसे हम अब मिक्स कर लेंगे।
ये मैंने अब मिक्स कर ली है। अब हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी चटनी और बहुत ही चटपटी। उसके लिए मैंने धनिया और पुदीना ले लिया है, चार हरी मिर्च, अदरक ले लिया है, दो पीस अदरक के लिए हैं। पुदीना और धनिया एक एक मुट्ठी मैंने ली है और इसमें मैंने एक चम्मच ये सफ़ेद तिल डाले हैं, इससे इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। नमक डाल लें अपनी टेस्ट के अनुसार। आधा चम्मच जीरा डाला है, अमचूर पाउडर डाला है। अमचूर नहीं हो तो आप नींबू भी, आधा नींबू भी डाल सकते हैं। और मैंने ये आधा चम्मच, आधे चम्मच से भी बहुत कम काला नमक डाला है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल लें। और ये मैंने तीन पीस आइस क्यूब लिए हैं। आइस क्यूब से चटनी का कलर ग्रीन रहता है। और थोड़ा सा मैंने इसमें पानी डाला है क्योंकि हम अब इस चटनी को थोड़ा थिक ही बनाएंगे। अगर आप थोड़ा सा लाइट पतली पसंद करते हो तो आप उसी हिसाब से बना लें। देखिए हमारी चटनी बहुत अच्छी तैयार हो गई है। देखिए हमारी ये स्टफिंग भी अच्छी तरह मिक्स हो गई थी। अब हम देखते हैं हमारा ये बैटर कैसा तैयार हुआ है। इसे मिक्स करके देखते हैं। तो देखिए अभी ये थोड़ा सा थिक लग रहा है। देखिए थोड़ा सा थिक है अभी ये। इसको हम थोड़ा सा मैंने आधा कप के करीब इसमें पानी ऐड किया है। इसको मिक्स कर लेंगे। बस अभी हमारी परफेक्ट है। इसी तरह की कंसिस्टेंसी का हमें बैटर चाहिए, ना ज़्यादा थिक ना ही पतला। देखिए बिल्कुल लिक्विड लेंगे तो वो भी अच्छ, उससे भी हमारा बैटर चीला अच्छा नहीं बनेगा। अब इसको मैंने चीले को बीच में डालकर इसको आराम से धीरे धीरे करके एक ही साइड से आराम आराम से घुमाते रहें। तो देखिए बिल्कुल राउंड लेना है आपको। इसको बिल्कुल आराम से फैलाएं और गैस को लो मीडियम ही रखें, फुल ना करें, नहीं तो ये एकदम नीचे से सिक जाएगा। तो इसको लो मीडियम गैस पर ही हमें तैयार करना है। मैंने अब ये देसी घी लगा दिया है। आप अपने अकॉर्डिंग ऑयल या मक्खन जो भी आपको अच्छा लगे वो लगा सकते हैं। मैं इसमें पर देसी घी ही यूज करती हूँ। इसके चारों तरफ हम घी लगा देंगे। अब हम वेट करते हैं।
जैसे ही हमारा ये चीले का बैटर ये जो हमने फैलाया है, ये ऊपर से हमारा ड्राई ड्राई हो जाएगा, तब हमें इसको पलटना है। देखिए अब ये थोड़ा ड्राई हो गया है, हम इसको आराम से धीरे से इसको ऐसे पलट लेंगे। तो देखिए इधर से हमारा ये कितना अच्छा तैयार हो गया है चीला। हमें दूसरी तरफ से भी इसको सेक लेना है। इस तरफ हम थोड़ा सा घी लगा देंगे। गैस को लो मीडियम में रखें फ्रेंड्स। देखिए इस तरह भी मैंने अब घी लगा दिया है। इसके थोड़ा सा सिक जाने पर हम इसको दोबारा पलट लेंगे। तो देखिए इधर से भी हमें बस इतना ही सेकना है। तो इस अब इसमें हम जो मैंने हमने ये स्टफिंग तैयार की थी पनीर की वाली और वेजिटेबल्स वाली, इसको हम इसमें स्पून की हेल्प से आराम से इसमें लगा देंगे। हम इस स्टफिंग को अच्छी तरह से चीले के बिल्कुल बीच में जहाँ से रह जाता है सारी जगह से इसको लगा देना है। अब हम इसे धीरे से आराम से फोल्ड करेंगे। तो देखिए इसे बहुत आराम से करें। अगर आपसे दूसरे हाथ से करने में दिक्कत है तो आप स्पून की हेल्प भी ले सकते हैं। तो देखिए हमारा ये चीला बिल्कुल crispy और एकदम बिल्कुल शादियों की तरह बिल्कुल तैयार हो गया। जैसे शादियों में मिलता है वो वैसा ही खाने में लगेगा हमें ये। अब हम तवे को अच्छी तरह से मैंने गैस साफ़ कर लिया है कपड़े से। अब दूसरा भी मैं चीला इस पर डाल दूँगी। सेम उसी तरह से मैंने इसको डालकर राउंड राउंड घुमा दिया है। देखिए इसको भी हमें बिल्कुल उसी तरह से ही तैयार करना है। साइड में हम इसके घी लगा देंगे जिससे ये आराम से उतर जाए। इसको हम अब पलट लेंगे। इसे भी हमें पलट लेना है। ये भी हमारा तैयार हो गया है। अगर आप इससे थोड़ा सा ज़्यादा सेकना चाहते हो तो आप इसको थोड़ा ज़्यादा सेक लीजिए, पर हम ऐसा ही खाते हैं इसलिए मैंने इसको ऐसे ही तैयार किया है। तो बीच में मैंने स्टफिंग लगा दी है। हमारा ये वाला भी तैयार हो गया है। मैंने अब उसके बाद और भी डाल दिया है। इसी तरह से मैं सारे चीलों को तैयार कर लूँगी। फ्रेंड्स अगर आप एक बार इस इन चीलों को बनाएंगे तो आपको सबको बहुत पसंद आएंगे। तो देखिए हमारे तैयार हो गए हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें मेरी वीडियो पे। अगर आप नए आए हैं तो सब्सक्राइब करें।